अर्जु किया है मोटे करते सैर नहीं, अच्छे रखते बैर नहीं हमारे सामने जो आये दुश्मन बगदाद का फिर उसकी खैर नहीं तुम हमारी हिम्मत तोड़ना चाते थे ना, लेकिन तोड़ नहीं पाए अब हम तुझे तोड़ेंगे काईशो, वो ताज जिनु, मैं अली नहीं अलादीन हूँ, तुम मैं और नक्षडी साथ में तोली के जिन होने का सच कि सब कुछ ये आइना जानता है अगर अब ये आइना सफर के हाथ लग गया, तो तुम जानते हो क्या हो जाएगा तुम फिक्र मत तुरो हमेशा वाले भाई, इस कमभक्त मैं कहीं नहीं जाने दूगा, इसे मैं यहीं कैट करके रखूगा आइने के माइने कहते के मुझे रोक पाना तुम जैसे चिन्दी चोरों के बसकी बात नहीं है जफर को तो सब बता के ही रहूंगा च्छा, तेसी तो चुप, तो चुप, चुप, खामोश, छोटे को चुप कहता है तब चुणने से कोई फाइदा नहीं कल तक सब खत्म हो जारेगा ना तुम बचे कुछे इनसानों को जिन्दा मुर्दा बनने से रोक सकोगे और ना ही उन्हें ठीक कर सकोगे क्योंकि आई ना हरमाएने बदल देगा भाही के कलतक, कलतक यह क्या कह रहा है कलतक? हमारे पास सिर्फ कलतक का वक्त है समझदारी इसी में है कि तुम लोग खार मान लो मेरी अम्मी हमेशा कहती थी अच्छाई और बुराई की लडाई में जीत हमेशा अच्छाई की होती है पर अगर ऐसा ना हो तो वो लडाई अभी बाकी है और मेरी अम्मी ने मुझे कोशिश करना सिखाया है अब मैं वही करने वाला हूँ अपनी आखी सांस तक अपने मुल्क को बचाने की कोशिश करूँगा कर लो आईने के माईने तो हम बदल के रहेंगे बच्चू अब इंशावाले भाई तुम फिक्र मत करो इसे मैं कैद करके यहीं रखूगा यह तहीं नहीं जा पाएगा और आप महल की जिंदा मुझे पर छोड़ता हूँ मैं एक भी जिंदा मुझे को महल में पटकने नहीं पोगा अब जाओ सबस पढ़ी हासी आ रहे है तो मैं अभी निकालता तक चड़ी काली छूर अमारी खांदान से मिलूँ हूँ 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 पार यहां पे तो कुछ भी नहीं ने ना नाम ना चहरा बस यह पेड़ काली चुर उमने सुना होगा कि हमारे अपने जब इस दुनिया से चले जाते हैं तो तारे बन जाते हैं हमारे अपनी भी आसमान में टिम्टिमाते तारी बन चुके हैं जिनकी चमक इस दिवार पर पड़ते ही हमारे जहन में उनकी यादे और इस दिवार पर उनके नाम और चेहरे चमक उठते हैं अपनी आसमान में जिनकी यादे यार पर उनकी यादे शार पर उनकी यादे जड़ते हैं पिर देखी तुम पिर देखी तुम यह भुम अब एक ना एक दिन तो हमें जाना ही है जब ऐसा सल्तनत से सहारा नहीं मगे सल्तनत का सहारा पर दे आ, वहांब मारी दादीजान वह वहां? आ, हमारी दादीजान की दाधीजान दाधीजान की दाधी... यानि.. पड़पड दादीजी Hmm और वो है बुराई खत्म करने वाले चादो हीरे का दाच, मूरे दाच कुछ हम सो गए थे और कैसे है लगता है शराप को कम करना पड़ेगा वरना लेने के देने पड़ जाएंगे किसी दिन यह कमाल है यह अब तक लोटा नहीं आई ना जाने कहां रह जाता है लगता है इसे अब जाकर समझाना होगा हम वो हैं जो इंतजार करते नहीं बलकि हम वो हैं जो लोगों को इंतजार करवाते हैं खायर देखें तो सही हम क्यों देखें यह चोटे मोटे मामूली काम हम नहीं करते हमारे यह काम हमारा गुलगुला करेगा लेकिन कम बखत वो भी कहां रह गया यह अब ये पूरी कहानी उसे समझानी पड़ेगी बताने पड़ेगा कि इस आइने के जरीए हम मलिका तक पहुचने वाले हैं और बगएर बगएर बेखाल चलो उसे ढूने तो सही ऐसी खुबसूरती काश इस वक्त ये यहां होती खाले चौर अगर इस वक्त ये यहां होती ना तो कम से कम दोसो साल की तो होती पेटे की दो खुबसूरत होने के साथ साथ थी बहुत अकलमंद और बहादूर भी थी खुड सवारी, दलवार बाजी, पढ़ाई लिखाई हर चीज में अपने भाईयों से आगी थी हम याद है हमारे अभू बताते थे कि निकाह के बाद सियासी मामलों में हमारे परदादा इन से मश्वरा किये बिना कोई फैसला ने लेते थे तुम्हारी परवरिश भी तो ऐसी ही हुई है नक्चडी हम सबको हमारे पुर्खो और मरहूम बाशा सलामा से सीखना चाहिए और लड़कियों को उनकी जिंदगी में आगे बढ़ने का मौका देना चाहिए अले चौर, मुं दुमें बच दिखाना चाहते हैं आओ यह है हमारी परवर दादी जान जब वो हमारी उम्र की थी आप जानती हैं आपकी दादी जान की दादी जान यानि आपकी परपरदादी पर्यों की दुनिया से यहां आई थी उनका नाम था सुल्ताना सहुरा जुबील और वो इस दुनिया में जबसे खुप्सूरत थी हमसे भी जादा ऐसा तो होई नहीं सकता है लेकिन आपका चुहिरा आपकी बातें सब उनके जैसा है और ये जो सारी तस्वीर हैं न ये आपके परपरदादा यानि उनके शोहर सुल्तान शिर्दौस ने बनवाई है ताकि उनकी एक कहानी हमेशा के लिए पिताब में महफूज रहे पर हमने तो वही काजी सुनी है कुछ लड़की दे शेर से लड़ाय करके जीती पिटे की दू मेरी अम्मी एक बार एक मुशायरे में एक शायर से लड़कर जीती थी लेकिन हमारे खांदान में कोई शेर से नहीं लड़कर वा पर पढदादीची हाँ काली चोर और तुम्हें पता है पारा बरस की उम्र तक उनकी कहानिया सुनकर सोते थे और फिर फाप में उनकी तरह बहादूरी से हर मुश्किल से लड़ जाते थे अगर तुम्हें उनका शुक्रिया आदा कर चाहिए क्योंकि अगर तुम्हें काली चोर में नी बनती तो पर इस काले चोर का क्या हूता इसे तुम खाब में नहीं हाँ हाकिकत में भी उनकी की तरह दिखती हूँ फिर तुम्हें उनके शोहर हमारे परपरदादा फिर्दॉस को देखना चाहिए तुम्हें पता है हमारी और उनकी कहानी काफी मुलती जूलती है कैसे? आपके परपरदादा और परपरदादी की पहली मुलाकात एक खतरनाक हैवान जो इताल का सामना करते हुए और पहली मुलाकात में दोनों ने टै कर लिया जिंदगी की मुश्किनों का सामना साथ रह कर सकते हैं ऐसे रिष्टों की उम्र इंसान की उम्र से लंबी होती है मतलब, हम लोग तब से साथ में हैं? मुझे तो यकीन नहीं हो रहा है कि मैंने तुम्हें अपक कैसे बरदाश कर लिया अरी चूर की बच्चे तुम्हारी तुम्हारी तुम् अरनक्षडी अगर तुम्हे कभी ऐसा लगा कि तुम जिसे ढून रही हो वो मैंने हूँ तो पाखुदा तुम ही हो हर चगा तुम ही हो जहां मैं देखू उस चगा तुम ही हो ये कौन सा गान है? है तुने पर एक दिन बनेगा जरूर निका के आगे की तस्थीरों में तब उन्होंने अपनी सल्तिनकानी नूरे ताज पहना है नहीं तो क्या तुमने कभी उसे महल में देखा है? काले चोर वो महल में कभी था ही नहीं, तो देखते हैं कैसे कुपी, वो कहाँ है? वाह, बहुत खूब माशाआलला, शहजादी आज तो आप बिलकुल अपकी पड़पडादी जैसी लग रही है नूरे ताज क्यों पगहर, हम उनकी जैसे कैसे लग सकते है का है वो ताज अबे पैदना है काश हम आपकी खौइश पूरी कर सकते हैं नूरे ताज वही है, जहां उसे होना चाहिए जन्नत-जमीन जन्नत-जमीन, और वो है कहाँ? वक्तात को बचाने के लिए जन्नत-जमीन तो क्या? उस दुनिया की भी जन्नत जाना पड़े, तो मैं चाहूँगा लेकिन काले चोर, जन्नत-जमीन कहां है यह यह हमें कौन बताएगा? एक इन्सान है जो हमें बता सकता है एक पार बताओ तुम यहां बगदाद के तो लगते नहीं हो? कहां से आई हो? जहां तुम जैसे चोटे मोटे इन्सानों की सोच खत्म होती है वहां से बत्तमीज कितने बत्तमीज हो तुम! जो कहता है वही होता है खुद! अच्छा! दिखो ऐसी बते करता हुआ से मैं अच्छा लगता हूँ तुम नहीं क्योंकि तुम बत्तमीज हो बेवकूफ हो और तुम जैसे बत्तमीज वाहियात गुलाम का कोई बत्तमीज और वाहियात आका होगा बताओ अपने आका का नाम बताओ हमारे यहां उनका नाम नहीं लेते और नहीं धोका देते जैसे तुम दे रहे हो तेरी तो शुक्रिया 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 वला वला भी भी जागए गरी भी गुल्गुले ना हो अब जल्दी मिलो गुल्गुले यह आईना हर महाईने बदल देगा परादी के साथ काहूं मखंदासा बंद हो जाया मेरे कमरे का दरभासा तेजी तो मखंखो तेजी तो अभी बताता हूं छोड मुझे अब नहीं मैं तेरी बखबख सुनूंगा और नहीं तुझे वह कमिना देख पाएगा इसे कहते हैं एक तीर से दो निशाने गुल-गुले के बच्चे को दो ही काम तो आते हैं दिन में लगा रहे हैं ठसा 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 ले अंदर रात को सोया पड़ा रहता है आँखों के नीचे गढ़े ना आ जाएं इसके रहे आका में सुझाओ वाडे पर जाकर लाठ मारते हैं उसके और उठाते हैं भी गुल-गुले तु कही नहीं जा पाएगा कौन कहा नहीं जा पाएगा कौन कहीं पुल-भुल-भुल-भुल-भुल-भुल-भुल-भुल हाँ, मैं गुसल खाने नहीं जा पाँगा अगले तीन दिन तक, मतब नहाने नहीं जा पाँगा क्योंकि पर्सों ही मैं गया था ना इसलिए खाने जा पाँगा बैतरीन है? ये बताओ ये, माने कमार पे क्या है? ये, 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 लचक है चराग किजन? हाँ? मजाख नहीं कर रहे हैं हम? क्रिक से जवाब दो ये क्या है? ये ये हाँ, देखी, दिमाग से उतर गया तक्सल वो किसी ने मुझे बताया था कि अगर नींद ना आए तो किसी चीज को लाल कपड़े में लपेट के अपनी कमर के बगल में लगा लो तो अच्छी निदाएगी अग्वास अग्वास रम भाई, मेरी, अरी परिश्वाणी जी तोली, सब की पोल खुं जाएगी अब हमारी पोल खुले वाली है कर दो कर दो कर दो